सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS team की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में मैं दो टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है, इसमें हम बात करेंगे डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 के विषय में। समझने का प्रयास करेंगे कि डेमोक्रेसी इंडेक्स क्या है, 2020 के इस इंडेक्स में भारत के लिए क्यों चिंताजनक बातें कही गई हैं। साथ ही समझेंगे कि भारत के साथ साथ विश्व के जो प्रमुख देश हैं उनकी डेमोक्रेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से रैंकिंग प्राप्त हुई है। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे बड़े बांधों के संदर्भ में आई एक रिपोर्ट के विषय में और समझेंगे कि भारत के साथ साथ विश्व के जो बड़े बांध हैं उन पर कौन सा खतरा मंडरा रहा है। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 के विषय में। थोड़ा सा दो लाइन जो है कि हम बैकग्राउंड के रूप में एक संस्था का जिक्र करेंगे जिसका नाम है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। इसी यूनिट के द्वारा डेमोक्रेसी इंडेक्स को जारी किया जाता है और यह द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट जो है, जिसको शॉर्ट में ई आई यू के नाम से जाना जाता है, यह एक ग्रुप जिसका नाम है द इकोनॉमिस्ट का हिस्सा है। आसान शब्दों में, जैसे कि आपने सुना होगा, एक टाटा ग्रुप है, रिलायंस ग्रुप है और इस ग्रुप के अंदर कई कंपनियां आती हैं। ठीक इसी तरह से द इकोनॉमिस्ट एक ग्रुप है और इसी ग्रुप का एक हिस्सा है जिसका नाम है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। यह यूनिट करता क्या है? यह करता है रिसर्च और एनालिसिस, और रिसर्च और एनालिसिस के माध्यम से यह देशों को, यह जो है कि जो उद्योग जगत है उसको, बिजनेसमैन को कई तरह की रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। तो यह द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस जो यूनिट है, इसकी स्थापना हुई थी 1946 में। इसका पूर्व जो प्रमुख कार्य है वह है पूर्वानुमान लगाना और सलाहकारी सेवाएं प्रदान करना। इसका जो मुख्यालय है वह लंदन में है। यह क्या करता है, दो जो ई आई यू है यह क्या करता है, सरकार, कॉरपोरेट, बिजनेस क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र के लिए कई प्रकार के रिसर्च उपलब्ध करवाता है और उन रिसर्च का सहारा लेके चाहे सरकार हो, बिजनेस क्षेत्र के लोग हों या जो कॉरपोरेट सेक्टर के लोग हों, वह क्या करते हैं, अपनी पॉलिसी जो है कि चेंज करते हैं, उसी के हिसाब से ढालने का प्रयास करते हैं। उद्देश्य यह जो रिसर्च होते हैं उनका यह होता है कि आखिर जो हमारा समाज है, सोसाइटी है, उसमें औद्योगिक क्षेत्र के लिए क्या संभावनाएं हैं, यहाँ पर सरकारें जिस प्रकार का कार्य कर रही हैं उनको लेकर लोगों की क्या धारणा है, साथ ही साथ जो भी कुछ कोई संगठन, कोई जो है कि व्यक्ति, कोई ग्रुप कुछ कर रहा है तो उसका समाज और सोसाइटी पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, इस प्रकार की रिसर्च जो है कि इसके द्वारा किए जाते हैं। किसके द्वारा? द इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। यह जो है दो इंडेक्स भी जारी करता है। पहला जो इंडेक्स है इसका नाम है डेमोक्रेसी इंडेक्स और दूसरा है गवर्नमेंट ब्रॉडबैंड इंडेक्स। तो यहाँ पर हम जो गवर्नमेंट ब्रॉडबैंड इंडेक्स है इसको डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पर जो हम बात करेंगे वह सिर्फ डेमोक्रेसी इंडेक्स के विषय में बात करेंगे। जब यह रिपोर्ट हमारे सामने होगी तो हम इसके भी आंकड़ों के साथ आपसे बात करेंगे। तो हमने कहा कि ये दो इंडेक्स जारी करता है और उसमें से पहला जो इंडेक्स है उसका नाम है डेमोक्रेसी इंडेक्स, और यह जो यूनिट है जिसका हमने ऊपर जिक्र किया इसका सबसे प्रमुख इंडेक्स माना जाता है। इसे सबसे पहले वर्ष 2006 में प्रस्तुत किया गया था, 2007 में इसको प्रस्तुत नहीं किया गया, 2006 के बाद 2008 में, फिर 2009 में भी प्रस्तुत नहीं किया गया, फिर 2010 में प्रस्तुत किया गया और उसके बाद जो है कि इसे हर साल प्रस्तुत किया जाता है। यह मैंने आपको गैप इसलिए बताया कि अगर आपसे जो है कि प्रारंभिक परीक्षा में यह कोट किया जाए कि 2006 से कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, जो यहाँ डेमोक्रेसी इंडेक्स है इसको प्रस्तुत किया जाता है, तो आप कहेंगे कि नहीं ये गलत है, इसमें ब्रेक आया है। लेकिन 2010 के बाद क्या होता है, इसको प्रत्येक साल प्रस्तुत किया जाता है। यह जो यूनिट है यह क्या करता है, अपने शोध के आधार पर 167 कंट्रीज में जो डेमोक्रेसी की कंडीशन है उसको जो है कि यह देखता है और इसके आधार पर क्या करता है, देशों को रैंक प्रदान करता है। यह जो 167 इसके जो सदस्य देशों में जहां पर यह अपने रिसर्च करता है, शोध करता है, जिनको अपने रैंकिंग का हिस्सा बनाता है, इंडेक्स का हिस्सा बनाता है, इसमें से 164 जो मेंबर हैं वह यूनाइटेड नेशन से जुड़े हुए हैं। अब ये जो इंडेक्स जारी करने के लिए क्या करता है, एक दो नहीं 60 आधारों अर्थात 60 आधारों को क्या करता है, यह आधार बनाता है। अर्थात जब भी यह इंडेक्स जारी किया जाएगा तो इंडेक्स में क्या किया जाएगा, ये जो 60 आधार हैं इनके आधार पर किसी देश में डेमोक्रेसी का स्ट्रक्चर क्या है उसको जो है कि यह निर्धारित करने का प्रयास करता है। अब जो 60 आधार हैं इनको हम जो है कि यहाँ पर डिस्कस नहीं करते, लेकिन इन 60 आधारों को इन्होंने क्या किया है, पांच प्रमुख कैटेगरी में विभाजित किया है। अर्थात जो 60 आधार हैं उनको पांच कैटेगरियों में रखा गया है और यह मान सकते हैं आप कि सभी कैटेगरी जो पांच प्रमुख कैटेगरी है उसमें 10 से 12 से लेकर किसी में कम किसी में ज्यादा कुछ आधार हैं और उनके आधार पर इस इंडेक्स को जारी किया जाता है। पांच प्रमुख आधार कौन-कौन से हैं इसको समझिए। पहला है इलेक्टोरल प्रोसेस ऑफ प्लूरलिज्म, अर्थात जो चुनाव की प्रक्रिया है और चुनाव की प्रक्रिया में जो बहुलवाद है, बहुलवाद का मतलब होता है कि आखिर उसमें कौन-कौन, कितने लोग, किस समूह, किस क्षेत्र के लोग जो है कि पार्टिसिपेट करें। तो जो इलेक्टोरल प्रोसेस है अर्थात जो चुनाव की प्रक्रिया है उसका यह जिक्र करता है। दूसरा है सिविल लिबर्टीज, अर्थात जो हमारे यहाँ के लोग हैं उनको कितनी स्वतंत्रता मिली हुई है इसको चेक करता है। उसके बाद है द फंक्शन ऑफ गवर्नमेंट, अर्थात जो सरकार है, सरकार की जो संस्थाएं हैं उनका कार्य करने का तरीका क्या है, एक आधार उसका है। उसके बाद जो है कि इसका आधार पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, अर्थात वहां पे एक दल है कि बहुत दल हैं, वह जो दल हैं उनको सही से अपना बात रखने का मौका मिलता है कि नहीं। ऐसा तो नहीं है कि कहने के लिए दो पार्टियां हों लेकिन एक पार्टी ही डोमिनेंट नेचर अपनाती हो। अर्थात भारत के या किसी भी देश के जो लोग हैं उस देश की व्यवस्था में कितना उनका जो है कि पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन होता है ये भी चेक करता है। और उसके बाद है पॉलिटिकल कल्चर। पॉलिटिकल कल्चर का मतलब यहाँ पर यह है कि आखिर जो देश है वहां का भी तो कुछ ऐसा राजनीतिक कल्चर होगा। कई जगह आपने देखा होगा लोकतंत्र होता ही नहीं, कई जगह लोकतंत्र के लिए व्यक्ति सब कुछ करने को तैयार होता है। तो कुल मिलाकर जो यहाँ पर डेमोक्रेसी है जिसको हम देखते हैं, उस डेमोक्रेसी को क्या किया जाता है, ये जो पांच मेन फैक्टर हैं इनको सब कैटेगराइज करके इनके आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं, कुछ रिसर्च किए जाते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स बुलाए जाते हैं और फिर उनसे पूछा जाता है कि आखिर किसी देश के संदर्भ में जो डेमोक्रेसी है वह कितनी मजबूत है, कितनी कमजोर है, कितनी फ्लेक्सिबल है, या फिर वो समय के अनुसार कितने आप, अपने आप को ढाल पा रही। इन सभी चीजों को क्या किया जाता है, इसमें चेक किया जाता है। स्वाभाविक है जितने भी आपने फैक्टर देखे, जहां पर क्या होगा, ये जो पांच प्रमुख कैटेगरी हैं इनमें से सबकी कंडीशन जहां पर अच्छी होगी डेमोक्रेसी वहां की क्या होगी, मजबूत होगी। अब जो भी देश होते हैं उन सभी देशों को क्या किया जाता है, इस इंडेक्स के माध्यम से लोकतांत्रिक मूल्यों का चेक परीक्षण किया जाता है। फिर उसको क्या किया जाता है, जहां पर यह जो लोकतांत्रिक मूल्य हैं, जो पांच प्रमुख कैटेगरी हैं, इनमें कोई देश अच्छा परफॉर्म करता है तो उसको क्या होगा, इस इंडेक्स में उच्च स्थान प्रदान किया जाएगा। अगर वह खराब कर रहा है, यहाँ की या वहां पर जो राजनीतिक संरचना हो रही है वहां पर जितनी चीजें हमने ऊपर डिस्कस की, इसके संदर्भ में अगर कोई घटनाक्रम हो रहा है जिससे डेमोक्रेसी पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ता है तो क्या होगी, इंडेक्स में रैंक खराब होगी। अब ये जो करते क्या हैं, ये सूचना प्राप्त करने के लिए पब्लिक ओपिनियन का भी सहारा लेते हैं, अर्थात सर्वे करते हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ लोग आपके बीच में आएंगे और आपसे प्रश्न पूछेंगे, और प्रश्न पूछने के बाद क्या होगा कि उसके आधार पर यह जो है कि इंडेक्स में स्कोर देंगे, और स्कोर कितना देंगे, 10 अंक का जो है कि इंडेक्स होता है।
अभी 10 अंक में से कोई देश कितना प्राप्त करता है, स्वाभाविक है 10 में से अगर कोई देश 9, 9 से ज़्यादा प्राप्त करता है तो वहाँ पर डेमोक्रेसी की जो कंडीशन है वो बहुत मजबूत है। और जैसे ही क्या होगा, ये कम होता जाएगा और उसी के अनुसार क्या होगा, डेमोक्रेसी के लिए वहाँ पर यह माना जाएगा कि ठीक कंडीशन नहीं है। किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, ये लोग कैसे जब सर्वे करते हैं तो किस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं। पहला होता है कि नेशनल इलेक्शन मुक्त या स्वतंत्र है कि नहीं, अर्थात जो चुनाव है उस चुनाव को रोकने का तो प्रयास नहीं किया जाता, उसमें जो लोग हैं वह अपनी भागीदारी अगर कर रहे हैं तो कोई रोकता तो नहीं है। मतदाताओं को सुरक्षा कितनी है, अर्थात ऐसा तो नहीं कि मतदाताओं पर दबाव है कि किसी एक दल को चुने। साथ ही साथ जो सरकारी सेवक हैं कितनी मजबूती से योजनाओं को लागू करवाते हैं, ऐसा तो नहीं सिर्फ फाइलों में यह जो है कि रिकॉर्ड होते हैं और उनका इंप्लीमेंटेशन नहीं होता। फिर ये होता है कि सरकार पर जो विदेशी प्रभाव तो कोई नहीं पड़ता। कई जगह की आपने सरकारों को देखा होगा वो क्या होते हैं, विदेश से संचालित की जाते हैं और वहां पर जो बैठे हुए सत्ता पर शीर्ष पे लोग हैं वह जो है कि बस नाम मात्र के प्रतीक होते हैं। कहीं अगर ऐसा है तो उसका मतलब क्या है कि वहां पर डेमोक्रेसी क्या है, कमजोर है। उसके अलावा नागरिक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किसी देश में कितनी है, इस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं। उसके बाद धार्मिक सद्भाव, अर्थात जो भी धर्म के लोग रहते हैं तो हर धर्म के लोगों के लिए किस प्रकार की सद्भावना या एक कहें तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग दिखाई देती है, इसका परीक्षण किया जाता है। राजनीति में स्वतंत्रता और सभी पक्षों की आवाज सुनी जाती है कि नहीं सुनी जाती, ऐसे अनेक प्रश्नों पर क्या किया जाता है, सर्वे करके और फिर क्या किया जाता है, इंडेक्स जारी किया जाता है। और जब वह इंडेक्स जारी किया जाता है तो 10 में से जो देश 9 या 9 से ज्यादा प्राप्त करेगा या फिर 0 से लेकर एक की एक, एक दो तीन बढ़ते हुए 9 या 10 की ओर जो देश बढ़ेगा वह देश क्या होगा, वहां डेमोक्रेसी कंडीशन ज्यादा होगी। अब जब भी यह इंडेक्स जारी किया जाएगा तो उन, चूंकि यहाँ पर कंट्रीज कितनी है 167, तो इनको क्या किया जाता है, कुछ जो है कि वर्गों में या कुछ कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। जैसे कि अगर कोई देश क्या करता है, बहुत अच्छा परफॉर्म करता है तो वहां पे माना जाएगा फुल डेमोक्रेसी है। अगर फुल डेमोक्रेसी से थोड़ी सी कंडीशन खराब है तो इसको बोला जाता है कि फ्लैट डेमोक्रेसी। अर्थात इसका मतलब यह है कि ऐसी जो है कि कंडीशन है जहां पे फुल डेमोक्रेसी नहीं है, डेमोक्रेसी है लेकिन कुछ उसमें दिक्कतें हैं। इनकी पर, अभी मैं परिभाषाएं बताऊंगा। तीसरा है हाइब्रिड रिजीम। हाइब्रिड रिजीम का मतलब यह है कि जहां पर राजनीतिक भागीदारी कम होता है या फिर कहें डेमोक्रेसी का स्ट्रक्चर और कम है। और जो सबसे खराब होता है वह होता है ऑटोरिटेरियन रिजीम, अर्थात जहां पर क्या हो, निरंकुश सत्ता स्थापित हो। अब हमने ये जो है कि आपको यह बता दिया कि आखिर कि ये जो चार कैटेगरी होती हैं कौन-कौन सी होती हैं। अब इनको थोड़ा सा समझते हैं। पहला है फुल डेमोक्रेसी। इसके अंतर्गत उन देशों को रखा जाता है जहां न सिर्फ नागरिक स्वतंत्रता और राजनीतिक स्वतंत्रता प्रदान की गई है, बल्कि ध्यान दीजिएगा, बल्कि सरकार और उसकी संस्थाएं इनको लागू भी करवाती हैं। अर्थात जो आपको अधिकार मिले हैं वो सिर्फ किताबों में नहीं है, संविधान में नहीं है, बल्कि उनका इंप्लीमेंटेशन भी होता है। स्वाभाविक है, व्यक्तियों के अधिक अधिकारों का उपयोग सुनिश्चित करवाने का मतलब क्या है कि वहां पर फुल डेमोक्रेसी है। अ, यह तभी संभव हो सकता है जब सरकारें क्या करें, लोकतांत्रिक मूल्यों को लेकर सचेत हों, स्वतंत्र वहां पर न्यायपालिका हो और साथ ही साथ वह न्यायपालिका अधिकारों को लेकर काफी सचेत हो, सक्रिय हो और सरकार अगर जो है कि कोई ऐसा कानून विधि बनाती है जो कि लोगों के जो वैल्यूज हैं, डेमोक्रेटिक आइडियाज हैं, उनको प्रभावित कर सकता है तो उसको क्या करे, कैंसिल कर दे। साथ ही साथ सरकार के जो सभी भाग हैं उनमें किसी एक भाग में शक्ति का पृथक्करण ना हो, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही क्या है कि जो हमारे पास पावर है उसका डिवीजन होना चाहिए, शक्ति का पृथक्करण होना चाहिए। साथ ही साथ प्रेस के जो सभी प्रेस से जुड़े लोग हैं, चाहे अभिव्यक्ति की आज़ादी हो या फिर उनको कार्य करने की आज़ादी हो ज़्यादा हो, और इस तरह से जहां पर अधिकतम लोगों को अधिकतम अधिकार प्राप्त होंगे और वह देश क्या होगा, फुल डेमोक्रेसी के अंतर्गत आएगा। वहीं जो इससे थोड़ी सी खराब कंडीशन होती है वह होती है यह वाली कंडीशन। यह जो है कि दूसरी रैंकिंग, अगर आपसे सबसे पूछे कि आपको अगर किसी देश में रहना जाए और चारों कैटेगरी देकर पूछा जाए किस में रहेंगे, स्वाभाविक है आप क्या कहेंगे कि हमें क्या करना है, फुल डेमोक्रेसी। हाँ भाई, ये जरूर है कि आपसे पूछा जाए कि आपका देश किस कैटेगरी में आता है, तो आप स्वाभाविक है किसी भी कैटेगरी में आता हो, देश के लोगों का अपना देश से जुड़ाव है, तो कहेंगे कि हमें अगर हमारा मान लेते हैं देश इसमें आता है तो हम कहेंगे हमें इसमें ही रहना है। खैर, यह दूसरी रैंकिंग है, इसका मतलब यहाँ पे फुल डेमोक्रेसी नहीं है। इसके अंतर्गत उन देशों को रखा जाता है जहां पर स्वतंत्र चुनाव होते हैं, सभी प्रकार के नागरिक और रजना, राजनीतिक अधिकार प्रदान जरूर किए गए हैं, लेकिन इनका जो इंप्लीमेंटेशन है वो पूर्ण तरीके से नहीं होता, अर्थात इनको लागू करवाने का जो अधिकार है वो पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देता। या दूसरे शब्दों में कहें कि अधिकार मिले हुए हैं लेकिन उन अधिकारों को पूर्णतः एक्टिव होके या व्यक्ति पूर्णतः उनको अप्लाई नहीं कर सकता, उनका प्रयोग नहीं कर सकता, क्योंकि कभी-कभी उसमें रुकावट आती है। जैसा कि इस बार के इंडेक्स में भारत को इसी कैटेगरी में रखा गया है। तो अब कहा यह जा रहा है कि इसमें वह देश आएंगे जहां पर डेमोक्रेटिक आइडियाज हैं, वैल्यू जरूर हैं, लेकिन उनको जो है कि ग्राउंड लेवल पर अभी उस रूप में नहीं उतारा गया है जितना आवश्यकता थी। अर्थात इसके अंतर्गत वह देश आएंगे जहां पर लोकतांत्रिक आधारों को लागू करवाने में कुछ समस्या देखी जा रही है, कुछ समस्या है जिसको अगर ये दूर कर लेंगे तुरंत क्या हो जाएंगे, ये फुल डेमोक्रेसी वाली कंट्री में स्थापित। तीसरा जो है कि वह है हाइब्रिड रिजीम। इसके अंतर्गत वह देश आते हैं जहां पर क्या है, इलेक्शन स्वतंत्र नहीं होते, जहां पर सभी व्यक्तियों की राजनीतिक भागीदारी सुनिश्चित नहीं होती, जहां पर विपक्षी दल और लोगों को कम अधिकार होते हैं, जहां पर भ्रष्टाचार ज़्यादा होता है, और यह भ्रष्टाचार इलेक्शन से लेकर जुडिशरी से लेकर उसके हर भाग में होता है, जहां पर राजनीतिक संस्कृति का अभाव होता है, जहां पर जो लोकतंत्र का सिस्टम है वह कमजोर होता है, जहां की न्यायपालिका पूर्णतः स्वतंत्र नहीं होती है, उन देशों को रखा जाता है हाइब्रिड रिजीम में। इसके बाद आता है जो तानाशाही सत्ता जो होती है उसके देश आते हैं। इसके अंतर्गत उन देशों को रखा जाता है जहां पर राजनीतिक बहुलवाद अनुपस्थित हो, मतलब एक वर्ग, एक संस्था, एक व्यक्ति क्या कर रहा हो, तानाशाही की प्रवृत्ति से सरकार को चला रहा हो, तो उसको इस कैटेगरी में रखा जाता है। अब देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि 10 जो है कि ये इंडेक्स जो होता है 10 स्कोर के आधार पर क्या किया जाए, बनाया जाता है। तो अगर किसी देश का, यहाँ पर देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपसे पूछा जा सकता है कि किसी देश को फुल डेमोक्रेसी में रखने के लिए उसका स्कोर कितना होना चाहिए, तो यह होना चाहिए 8.01 से लेकर 10 के बीच में होना चाहिए। दूसरा जो आपका जो है कि फुल डेमोक्रेसी के बाद जो है कि जो फ्लोट डेमोक्रेसी है, जो दूसरा हमने बताया, उसमें होना चाहिए 6.01 से लेकर 8 तक का होना चाहिए। उसके बाद आता है हाइब्रिड रिजीम, इसमें होना चाहिए हाइब्रिड रिजीम में उन देशों को रखा जाएगा जिनका जो स्कोर है 4.01 से लेकर 6 तक का है, और उसके बाद हो तानाशाही सरकार, और ये 0 से 4 तक अगर कोई देश प्राप्त करता है इस इंडेक्स में स्कोर, तो उसका मतलब ये है। अभी जो क्या हुआ, हमने कहा डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 जो है कि पारित हुआ। अभी जब ये इसको पारित किया गया है, ये प्रस्तुत किया गया है, तो इसमें क्या है, 23 देश किसमें हैं जो कि फुल डेमोक्रेसी वाले हैं। जो फ्लॉड डेमोक्रेसी है, इसकी स्पेलिंग थोड़ा ठीक कर लीजिएगा, जो फ्लॉड डेमोक्रेसी है इसमें जो है कि बावन देश रखे गए हैं। ध्यान दीजिएगा जो हाइब्रिड रिजीम है इसके अंतर्गत 35 देश रखे गए हैं, और जो अथॉरिटेरियन अर्थात जो एक तानाशाही सरकार वाली प्रवृत्तियां सरकारें हैं इसमें सत्तावन देश हैं। तो आपसे अगर पूछा जाए कि किस दे किस कैटेगरी में देशों की संख्या सबसे ज्यादा है, तो ध्यान दीजिएगा यह जो सबसे खराब स्कोर वाले देश इन। उसके बाद जो है दूसरा जो कैटेगरी आता है फ्लॉड वाली, अर्थात वो ऐसा जिसमें त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र बोलते हैं इसको हिंदी में, तो जो त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र वाले इसमें इसका स्थान आता है। फिर हाइब्रिड रिजीम का और फुल डेमोक्रेसी वाले देशों की संख्या क्या है, सबसे कम है। अब देखिए कि जितने भी देश हैं अर्थात विश्व में जो देश हैं उनको परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि विश्व के लगभग चौंतीस दशमलव एक प्रतिशत देश में क्या है, जो ऑथोरिटेरियन गवर्नमेंट है वो है। उसके बाद आता है जो यहाँ पर त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र अर्थात फ्लोट डेमोक्रेसी वाले जो देश हैं वो आते हैं, और उसके बाद आता है आपका हाइब्रिड रिजिम।
अब पॉपुलेशन पूछा जाए कि आखिर सबसे अधिक पॉपुलेशन किस जो है कि जनसंख्या किस जो है कि डेमोक्रेसी के कैटेगरी में आती है, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपका आंसर होगा 41 सेकेंड वाला, जिसको हम बोलते हैं त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र अर्थात फ्लो डेमोक्रेसी वाला ये। अब इसमें क्या होते हैं, सबसे अधिक जो है कि 41% जनसंख्या आती है। अगर आपसे पूछा जाए कि फुल डेमोक्रेसी में आने वाले देश जो जनसंख्या है उसका प्रतिशत क्या है, तो मात्र और मात्र 8.4% पॉपुलेशन हुई ही क्या करती है, फुल डेमोक्रेसी को एंजॉय करती है। बाकी जितने भी डेटा है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए अभी जो मैंने कहा 2020 इंडेक्स जारी किया गया है, तो अब देखिए इसमें आपको यह देखना है कि ऑथोरिटेरियन जो है कि देश, हाइब्रिड रिजीम, उसके बाद जो है कि फ्लोर डेमोक्रेसी और फिर फुल डेमोक्रेसी। इसमें यह दिखाया गया है कि किस क्षेत्र से कितने देश किस कैटेगरी में आते हैं। जैसे नॉर्थ अमेरिका में देखा जाए तो इस कैटेगरी में एक भी देश नहीं है, हाइब्रिड रिजीम के अंतर्गत भी नहीं है, लेकिन फ्लोर डेमोक्रेसी के अंतर्गत है, और यह देश कौन सा है, यूएसए। दूसरा है आपका फुल डेमोक्रेसी वाला, एक ही देश है, और यह कौन सा देश है, कनाडा। तो कुल मिलाकर इस कैटेगरी में कौन कितने देश आए, दो देश आए, और ये दो देश कौन से हैं, एक है कनाडा जो कि फुल डेमोक्रेसी को एंजॉय करता है, उसके बाद जो है कि फ्लैट डेमोक्रेसी, और इसी में भारत को भी रखा गया। ठीक इसी तरह से देखिए सभी जो आपके क्षेत्र हैं वहां के देशों को दिखाया गया है। आप इस टेबल को ध्यान से देखकर आप जितने भी प्रारंभिक परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से डायमेंशन से बनाकर आप प्रश्न सोच सकते हैं, आप इनको क्या करिए देख लीजिए। अब उसके बाद थोड़ा सा और टेक्स्ट पर हम बात करते हैं। हाल ही में जैसा कि हमने बताया क्या हुआ है कि यह जो डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 जारी किया गया है, इसका शीर्षक आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। शीर्षक इसका क्या है, democracy in sickness and in and in wealth, अर्थात जो अभी बीमारी का दौर है इसमें डेमोक्रेसी कैसी है, इसका यह टाइटल बनाया गया है democracy in sickness and in wealth, अर्थात जो आपदा आई है इसमें जो डेमोक्रेसी है वह क्या है उसको जो है कि बताया गया है। तो इसका टाइटल है। और इसने क्या किया है, यह जो इंडेक्स है कि कोरोना काल में जो लोकतांत्रिक मूल्य हैं वह उनको किस तरह से देशों के द्वारा पालन किया गया, इसका परीक्षण किया गया। क्योंकि आपको पता है कि वर्ष 2020 का जो समय है वह लगभग लगभग पूरा क्या है इसी में बीता है, कोरोना में ही बीता है। तो इसीलिए कोरोना के फेज में जो लोकतांत्रिक मूल्य हैं उसमें क्या परिवर्तन आया है, इसी को चेक करने का आधार बनाया गया है इसके टाइटल। इस इंडेक्स में जो भारत का कुल स्कोर प्राप्त हुआ है वह हुआ है zero sorry six point six one. ध्यान दीजिएगा भारत का टोटल स्कोर कितना है, 6.61। अब थोड़ा सा जो मैंने कहा आपको कि किस देश को किस में रखा जाएगा आप देख लीजिए, हमने कहा 6.61। अब ये देखिए आप ये कैटेगरी देखिए तो यह क्या है, दूसरी कैटेगरी को दिखाता है। तो भारत का जो स्कोर है वह क्या है, कि, अ, सेकेंड कैटेगरी में आता है और भारत का जो यह स्कोर है इसके आधार पर भारत को इस इंडेक्स में जो रैंक प्राप्त हुई है वह कितनी है, तिरपनवीं रैंक है। और पिछले साल जो भारत का, अ, स्कोर था वह 6.9 था और रैंक कितनी थी, इक्यानवे। इस तरह से रैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हमें दो, अ, रैंक का नुकसान हुआ है। अगर स्कोर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इतना स्कोर हमको क्या हुआ है, कम प्राप्त हुआ है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत सबसे ऊपर ऊंचे वाले स्थान पर कब था, तो समय था 2014 का, और इस समय जो भारत का स्कोर था यह इतना था और जो रैंक था आप कल्पना करिए कितना अच्छा रैंक, 27वां रैंक है। अब इसीलिए कुछ विपक्ष के लोग हैं इस रैंक के आधार पर कह रहे हैं कि जब से बीजेपी की सरकार आई है तब से क्या हुआ है, डेमोक्रेसी इंडेक्स में हमारी परफॉर्मेंस खराब आई है। वहीं सरकार का कहना है कि यह जो इंडेक्स है इनको क्या किया गया है, अपने मन से बनाया गया है, ये इंडेक्स अपने आप में लोकतांत्रिक नहीं है। ये आपके ऊपर है, आप इसको कैसे देखते हैं। अब देखिए कि भारत का स्कोर हमने कितना बताया आपको कि टोटल जो स्कोर प्राप्त हुआ है वह देखिए कितना हुआ, 6.61 स्कोर प्राप्त हुआ है। लेकिन हमें समझना होगा कि हमने आपसे कहा था कि पांच आधारों को, पांच प्रमुख आधारों पर किसी देश को परीक्षण किया जाता है। तो पहला था इलेक्टोरल प्रोसेस एंड प्लुरलिज्म, इसमें भारत को जो स्कोर प्राप्त हुआ है सबसे अच्छा हुआ है। अर्थात हमारे यहाँ जो चुनाव की प्रक्रिया है उस चुनाव में जो सभी लोगों की भागीदारी है उसमें सबसे अच्छा हमको रैंक प्राप्त। उसके बाद फंक्शन ऑफ गवर्नमेंट को मिला है 7.14 स्कोर, आप देख सकते हैं। उसके बाद जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है, अर्थात राजनीति में सभी वर्ग सभी क्षेत्र के लोग पार्टिसिपेशन है, इसमें जो है कि इतना स्कोर प्राप्त हुआ है। सिविल लिबर्टी में हमारा जो स्कोर है कम प्राप्त है, और जो हमारे यहाँ पॉलिटिकल कल्चर है इसको लेकर क्या है सबसे खराब। पॉलिटिकल कल्चर को जैसे कि हम इसको कहें कि आखिर आने वाले समय में अगर कोई वर्ग राजनीति में जाना चाहता है, अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करना चाहता है, तो उसके लिए कितना स्कोप है इसके पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाया गया। अब देखिए, अब हमने कहा कि भारत को दो रैंक का क्या हुआ, नुकसान हुआ। तो भारत की रैंकिंग में जो गिरावट आई है इसके पीछे कुछ कारण बताएं। पहला जो शब्द इन्होंने कोट किया है कि लोकतांत्रिक मूल्यों से पीछे हटने को बताया। लोग, अर्थात यह जो यूनिट है इसका मानना है कि भारत 2020 में अपने लोकतांत्रिक मूल्यों से पीछे हटा है और भारत ने नागरिकों की स्वतंत्रता पर कार्रवाई की है। और ये भी मानना है कि भारत सरकार ने जो भारतीय नागरिकता का अवधारणा अपनाया है उसमें जो धार्मिक तत्व है अर्थात जो एनआरसी का मुद्दा है उसको इन्होंने सही नहीं माना है। ठीक इसी तरह से अनुच्छेद 370 में परिवर्तन, इंटरनेट शटडाउन लंबा चलना, इन सब चीज़ों को आधार बनाकर, प्रेस की स्वतंत्रता, इन सभी चीज़ों को आधार बनाकर भारत के संदर्भ में क्या कहा गया है कि भारत क्या है, लोकतांत्रिक मूल्यों से पीछे हट रहा है, इस प्रकार का जो है कि शब्द कोट किया गया। भारत को अमेरिका, फ्रांस, बेल्जियम के साथ जो त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र हैं और जो फ्लैट डेमोक्रेसी है इनकी कैटेगरी में रखा गया और इसमें जो टोटल देश हैं वह कितने हैं, 52। भारत के पड़ोसियों की रैंकिंग को अगर थोड़ा हम देखें तो श्रीलंका का रैंक जो है कि 68 है, बांग्लादेश का 76 है, भूटान का 84 है, पाकिस्तान 105 है, अफगानिस्तान 139 है, चीन को आप देख सकते हैं क्या कंडीशन है, म्यांमार की कंडीशन आप देख सकते हैं, नेपाल की कंडीशन आप देख सकते हैं। अच्छा, कुछ लोगों को जैसे मैंने देखा है कि उनको भारत की भी डेमोक्रेसी से काफ़ी दिक्कत होती है, लेकिन अगर सोचिए कि हमारा आपका जब जन्म हो रहा होता और थोड़े दाएँ बाएँ हम लोग चले गए होते किसी दूसरे देश में, तो आप वहाँ की डेमोक्रेसी से थोड़ा सा कल्पना कीजिए कि क्या ही कंडीशन होती। इसलिए हमारा जो डेमोक्रेसी है इसको हमें और आपको मिलकर और सुंदर और व्यवस्थित करने की ज़रूरत है, ना कि इस डेमोक्रेसी को जो है कि अपशब्द कहने की आवश्यकता है। आपकी डेमोक्रेसी जो वैल्यू है वो काफ़ी मजबूत हैं, बस ज़रूरत है हमें अपने डेमोक्रेटिक आइडियाज़ को और थोड़ा सा मजबूती से खुद भी पालन करने की और दूसरे से भी पालन करवाने की। नॉर्वे को जो है कि इसमें जो है कि सबसे पहला स्थान हुआ है, प्राप्त हुआ है। इसके बाद जो आइसलैंड है, स्वीडन है, न्यूजीलैंड है, कनाडा का स्थान है। नॉर्थ कोरिया की कंडीशन सबसे खराब है और उसको 167 पोजीशन प्राप्त हुआ। यूके की जो रैंक है वो सिक्सटीन्थ है, ऑस्ट्रेलिया नाइन्थ नंबर पर है, ताइवान का स्कोर आप देखिए कितना शानदार है। आप इसको इस टेबल के माध्यम से भी देख सकते हैं कि देखिए पहले स्थान पर नॉर्वे है, दूसरे पर है आइसलैंड, तीसरे पर है स्वीडन, चौथे पे है न्यूजीलैंड, पांचवें पर है कनाडा। इनके स्कोर देखिए कितने शानदार स्कोर हैं इनके, है ना। अगर हम आप भी ऐसे ही स्कोर एंजॉय करें तो सोचिए जिस जो भारत सबसे बड़ा लोकतंत्र है वह क्या होगा, उसके साथ शब्द क्या जुड़ेगा, सबसे बड़े के साथ साथ सबसे बेहतर लोकतंत्र। उसके बाद जो बॉटम के पांच कंट्री हैं इनको देख लीजिए। नॉर्थ कोरिया का आप स्कोर देख लीजिए कितना ही खराब है। उसके बाद डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, नाम तो देखिए क्या है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, लेकिन इस आप इसका जो रैंक है वो देख लीजिए। उसके बाद सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक देख लीजिए, इसके साथ भी रिपब्लिक सब जुड़ा हुआ है, सीरिया, फिर उसके बाद चाड, ये देश हैं, इनकी रैंकिंग आप याद रख लीजिए। हो सकता है कि आपको जितने भी इसमें फैक्ट चाहिए हों वो सभी मिल चुके हों, इसलिए अब हम बात करते हैं भारत के बड़े बांधों के अपने दूसरे टॉपिक। भारत में बांध बनाने की जो परंपरा है सदियों पुरानी है और पिछले 50 साल में ही हमने लगभग 4000 से ज़्यादा बड़े बांधों का निर्माण किया है। भारत में 1000 से अधिक बांध जो हैं वर्ष 2025 तक क्या हो जाएंगे, 50 वर्ष पुराने हो जाएंगे। और भारत में अभी भी सैकड़ों ऐसे बांध हैं जो 100 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं। भारत के बांधों का उपयोग सर्वाधिक जिस क्षेत्र के लिए किया जाता है वह है सिंचाई का क्षेत्र। 2014 में संसद को दी गई जानकारी, देखिए डेटा ये कब का है, 2014 का जो मैं अब देने जा रहा हूं, इसलिए थोड़ा सा इसमें है क्या कि इस प्रकार का कोई दूसरा नहीं, लेकिन जब भी लिखें तो आप इसमें क्या सब जोड़ेंगे कि 2014 में संसद को दी गई जानकारी के अनुसार देश में कुल 5000 बांधों में से 67 बांध ऐसे हैं जो भूकंप संभावित जोन की उच्चतम श्रेणी में आते हैं और अब इन बांधों की संख्या और क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है। भारत के बांधों के निर्माण और उन, उनकी मरम्मत की निगरानी किसके द्वारा की जाती है, केंद्रीय जल आयोग के द्वारा की जाती है। आपसे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। वर्ष 2011 में जब जापान में क्या आया था, भूकंप आया था, भूकंप के द्वारा सुनामी उत्पन्न हुई थी और आपने सुना होगा जो फुकुशिमा परमाणु संयंत्र है उसमें काफी तबाही आई थी। इसके बाद जब नेपाल में भूकंप आया था, आपने देखा था, तो इससे ये स्पष्ट हो गया है कि अगर इंडिया में कोई भूकंप आता है जिसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी तेज हो, गति ज़्यादा हो, तो इससे जो पुराने कमजोर और अस्थिर बांध होते हैं ये क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे। और टूटने के कारण एक प्राकृतिक आपदा किस रूप में आई थी, भूकंप के रूप में या फिर सुनामी के रूप में। और अगर बांध टूटे तो फिर क्या होगा, एक अन्य आपदा उत्पन्न हो जाएगी और इस तरह से दो दो आपदाओं को जो है कि हम नहीं निपट। तो प्रश्न आएगा कि क्या बांधों को खत्म कर दें या बंद कर दें? नहीं, उनकी जरूरत है, उनको जितना उनका टाइम होता है अर्थात जिनका जितना उनका एज होता है उतना ही यूज किया जाए। जबरदस्ती बांधों में पानी भरकर उनको जो है कि मौत का तांडव बनने का कारण ना बनने दिया जाए। भारत में वर्ष 1979 में गुजरात का जो मोरबी बांध था वह भारी बारिश और बाढ़ से प्रभावित होकर टूट गया था और सरकारी आंकड़ों के अनुसार 5000 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई थी। वर्ष 2013 में भारत नेपाल सीमा पर जो कोसी नदी बांध था वह टूट गया था और हजारों लोगों को जो है कि विस्थापित होना पड़ा था। इसी तरह से महाराष्ट्र के रत्नागिरी में जुलाई 2019 में तिवरे बांध टूट गया था, 18 लोगों की मृत्यु हो गई। और इस प्रकार की कई घटनाएं पिछले एक दशक में ही आपको देखने को मिल गई, मिल जाएंगे। और इसी तरह वर्ष 2017 में सीएजी अर्थात कैग ने अपनी रिपोर्ट में यह उल्लेख किया था कि बड़े बांधों में से, ध्यान दीजिए, बड़े बांधों में से 349 जो कि टोटल बांध का केवल 7% है, इन्हीं में क्या है जो 7% बांध है उस, उसी में आपातकालीन कार्य योजना का प्रबंध किया गया है। अर्थात अगर कोई आपातकालीन स्थिति उत्पन्न होती है तो उससे निपटने के जो प्रावधान हैं वो या प्रयास हैं वो सिर्फ 7% बांधों में दिखाई देते।
कैग ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा था कि नगण्य राज्य ही ऐसे हैं जो मानसून से पहले अपने बांधों का निर्माण कर, जो कि परीक्षण करवाते हैं। स्वाभाविक है, जब मानसून होगा जल ज़्यादा आएगा और ज़्यादा जल को सहन करने की या भंडारित करने की क्षमता है या नहीं है, कितना उसमें पानी स्टोर किया जाना चाहिए, इसका परीक्षण समय समय पर होना चाहिए। लेकिन कैग अपनी रिपोर्ट में कह रहा है कि नगण्य राज्य का मतलब दो से तीन राज्य ही ऐसे हैं जो ऐसा करवाते हैं। भारत में बाढ़ टूटने का जो प्रमुख कारण होता है वह बाढ़ होता है, अर्थात जब तेजी से नदियों में उफान होता है, वर्षा ज़्यादा आती है, बाढ़ होता है, तो ये बांध, बाढ़ क्या करती है, बांधों को भी तोड़ देती है। चौवालीस प्रतिशत जो बांध तब विफल होते हैं, अर्थात जो है कि वह अपनी जो कार्य है उससे विफल हो जाते हैं, जो बाढ़ नियंत्रण के संदर्भ में हो सकता है, सिंचाई के संदर्भ में होता है। जब क्या होता है, बाढ़ का पानी अचानक आता है। और 25 प्रतिशत जो बांध विफल होने की घटनाओं के पीछे का कारण है कि पानी का निकास अवरुद्ध होता है। मतलब एक नदी थी और उन नदी पर क्या किया गया था, बांध बना के पानी आगे रोका गया है और आगे अगर पानी छोड़ा भी जाता है तो उसको निकलने का रास्ता नहीं है। इस पर के, के कारणों की वजह से 25 प्रतिशत घटनाएं आती हैं। देश में बांधों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अगस्त 2019 में लोकसभा में बांध सुरक्षा विधेयक पास किया गया और सरकार ने इस विधेयक के प्रावधानों के अनुसार यह दावा किया पाँच बड़े और अन्य छोटे मझ, बड़े इतने तो ये बड़े हैं और बाकी अन्य छोटे और मझले बांधों की सुरक्षा सुनिश्चित की जाएगी। प्रश्न आएगा कि आखिर ये सभी डेटा मैं क्यों बता रहा हूँ। हाल ही में क्या हुआ, संयुक्त राष्ट्र ने एक जो है कि रिपोर्ट दी है, इसका नाम है ageing water infrastructure and emerging global risk. ध्यान दीजिएगा कि जो पुराने बांध हैं वह एक नई ग्लोबल रिस्क के रूप में उभर रहे हैं और यह रिपोर्ट किसकी है, संयुक्त राष्ट्र की। इसके अनुसार भारत में 1000 से अधिक बड़े बांध वर्ष 2025 तक 50 वर्ष से भी अधिक पुराने हो जाएंगे और यह क्या होगा, एक तरह का बहुत बड़ा खतरा होगा। रिपोर्ट में बांधों पर बांधों के गिरने या बांधों की बढ़ती उम्र के मामलों को अध्ययन में शामिल किया गया है और यह निष्कर्ष निकाला गया है कि पुराने बांध कई प्रकार की समस्या का कारण बन सकते हैं, इसलिए समय रहते इन पर कार्य करने की जरूरत है। रिपोर्ट बताती है कि वैश्विक स्तर पर अट्ठावन हजार सात सौ बड़े बांधों में से अधिकांश का निर्माण 1930 और 1970 के दशक में हुआ था और इसमें से बहुत से बांध क्या है 50 से लेकर 100 वर्षों की समय अवधि को भी ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए थे, लेकिन बहुत से बांध अब जो है कि प्रासंगिक नहीं है, लेकिन तब भी उनको ढोया जा रहा है। कंक्रीट के जो बांध होते हैं इनका जो एज होता है बड़े बांधों का 50 साल होता है, लेकिन बहुत से ऐसे बांध हैं जो भारत के साथ पूरे विश्व में हैं जिनको अभी तक चालू रखा गया है। और इसी के लिए रिपोर्ट कहती है कि क्या है, एक इमर्जिंग क्या है, ग्लोबल रिस्क है जिस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है।
बत्तीस हज़ार सात सौ बड़े बांध जो कि विश्व के लगभग पचपन प्रतिशत बांध हैं, इसमें से ये जो पचपन प्रतिशत बांध हैं सिर्फ और सिर्फ जो है कि चार देशों, चीन, भारत, जापान और दक्षिण कोरिया में हैं, जिनमें से अधिकांश शीघ्र ही पचास वर्ष की सीमा तक पहुंच जाएंगे। एशिया के अलावा अगर देखा जाए तो ये समस्या अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, पूर्वी यूरोप के सभी अधिकांश देशों में आपको देखने को मिलेगी। भारत के अस्सी प्रतिशत बांध जल्द ही लुप्त होने की अवस्था में हैं, क्योंकि पचास से डेढ़ सौ साल पुराने वह हो जाएंगे आने वाले समय। बड़े बांधों के अलावा मध्यम और छोटे जो बांध हैं इनकी भी जो समस्या है वो काफ़ी चिंताजनक है, क्योंकि यह कहा गया है कि जब बड़े हम बांध बनाते हैं तब तो हम उसमें सुरक्षा के उपाय ज़्यादा करते हैं, छोटे बांधों में तो भी नहीं करते। अगर हमारे यहाँ बड़े बांध टूटते हैं तो उन पर निर्भर छोटे बांध भी क्या होंगे, एक आपदा का रूप धारण कर सकते हैं। I hope आप समझ पाए होंगे कि भारत के जो बांध है इसके संदर्भ में क्या-क्या चिंताएं। अब देखिए इन चिंताओं को आप अगर मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करने का प्रयास करें तो आप कैसे कर सकते हैं। पहला है जल भंडारण क्षमता में कमी। पुराने जो बांध हैं आपने देखा होगा इसमें क्या होता है कि उनको उस समय के हिसाब से 50 साल 60 साल पहले जब बनाया गया था तो ना तो जो है कि क्या होता था, इतना टेम्परेचर था, ना वर्षा में इतनी अनिश्चितता थी, ना नदियों के जल स्तर में इतना तेजी से बदलाव आता था, तो उनकी जो बन-, जल भंडारण की क्षमता थी उस हिसाब से ठीक रही होगी, अब ठीक नहीं है। दूसरा है कि जो डिजाइन उस समय तैयार किया गया था, जो मटेरियल उस समय तैयार किया गया था, उसमें समस्या आ चुकी है। अवसादन की समस्या अर्थात जो नदियां होती हैं उसमें सिल्टिंग होती है और अवसादन की समस्या से क्या होता है, वो छिछले होते हैं और पानी को रोकने में सक्षम नहीं हो पाते। दरार की समस्या लंबे समय तक किसी क्षेत्र में जो क्या होता है, सीस्मिक एक्टिविटी अर्थात जो भूकंपीय घटनाएं होती रहती हैं या फिर जो भी किस प्रकार के हलचल होते रहते हैं, इससे दरार की समस्या होती है। बदलते वर्षा पत्र, जो प्रतिरूप चेंज हो रहा है क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग के कारण, उसके हिसाब से क्या है, अनफिट है। जो बांध है टूटने से क्या होता है, जल प्रवाह की समस्या उत्पन्न हो सकती है, चिंताएं। प्रश्न आएगा कि आखिर बांधों का संरक्षण का प्रयास क्यों किया जाए। सबसे पहली बात सिंचाई के लिए, बाढ़ नियंत्रण के लिए, जल आपूर्ति के लिए, क्योंकि ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने में बहुत बड़ा उनका योगदान होता है, कृषि उत्पादन को बनाए रखने के लिए, खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए। I hope आप दोनों ही टॉपिक को अच्छे से समझ पाए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.